मुख्य पाठ्यक्रम में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम सामवेद के भाष्यकारों के विषय में चर्चा करेंगे। भाष्य क्या है, सरल अर्थ में इसको समझने की जरूरत है। जब किसी मूल विषय को शिक्षण अधिगम के योग्य बनाना होता है, अधिक से अधिक लोगों को समझने के योग्य बनाना होता है, तो उस विषय के आचार्यगण, अधिकृत विद्वान उस विषय का भाष्य करते हैं, उसको बोधगम्य बना देते हैं, ताकि सामान्य जन के लिए भी वह उपयोगी हो सके। सामान्य अर्थ भाष्य का यही होता है। सामवेद के कितने भाष्यकार हैं और उनमें कौन-कौन से प्रमुख हैं, इन सभी विषयों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। सामवेद के जो भाष्यकार हैं, उन भाष्यकारों में कृति के आधार पर, अर्थात किन भाष्यकारों ने कितना काम किया है, उसके आधार पर यदि हम गणना करेंगे तो सर्वप्रथम आचार्य सायण का नाम आता है। आचार्य सायण के पिता का नाम मायण था, माता का नाम श्रीमती था, उनके बड़े भाई का नाम माधव था, छोटे भाई का नाम भोगनाथ और उनके गुरु श्रीकंठ थे। तेरह सौ चौंसठ से लेकर के 1978 तक, तेरह सौ, सॉरी, तेरह सौ चौंसठ से लेकर के 1378 तक विजयनगर महाराज बुक के महाआमात्य थे आचार्य सायण। और तेरह सौ उन्यासी से लेकर तेरह सौ सत्तासी तक महाराज हरिहर के मंत्री रहे।
सायण ने अनेक विद्वानों की सहायता से चारों वेदों पर प्रामाणिक एवं महत्वपूर्ण भाष्य लिखा। प्रकरण यह है कि महाराज बुक को जब हम इतिहास में देखते हैं तो बुक राय सनातन धर्म के प्रति अत्यंत सजग और श्रद्धायुक्त राजा थे। तो उन्होंने अपने महाआमात्य माधव को बुला करके कहा कि आप वेदों पर भाष्य की रचना करिए, जिससे कि अधिक से अधिक लोग वेदों और ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में जान सकें। माधव ने कहा कि मैं, चूंकि वो मीमांसा के आचार्य थे, तो उन्होंने कहा कि मैं किसी अन्य ग्रंथ के कार्य में संलग्न हूं, इसलिए मेरे पास उतना समय मिल नहीं पाएगा। इसके लिए मैं आपको अपने छोटे भाई सायण को समर्पित करता हूं और वह उस काम को अच्छी तरह से संपन्न करेंगे। इसके बाद से आचार्य सायण को इस कार्य में लगाया गया। आचार्य सायण ने भी नरहरि सोमयाजी आदि अनेक विद्वानों को आ, उन्होंने सहायता के रूप में अपने पास रखा और उसके बाद उन्होंने एक महान कार्य किया। संहिता के ग्रंथों में पांच संहिताओं पर सायण के भाष्य मिलते हैं। ब्राह्मण के ग्रंथों में ग्यारह ब्राह्मणों पर और आरण्यक में दो आरण्यकों पर सायण के भाष्य मिलते हैं। और सायण का भाष्य आज के लिए अत्यंत ही एक सजग भाष्य कह लीजिए, या एक ऐसा भाष्य जो बड़ा ही उपयोगी है, महनीय कार्य वाला है और समस्त प्रकार के वेद के भाष्यों में जिनको आवश्यकता होती है वो सायण भाष्य अवश्य देखते हैं, बड़ा ही उपयोगी है। दूसरे आचार्य हैं माधव। हालांकि सामवेद के प्रथम भाष्यकार हैं माधव और इन्होंने अपने भाष्य का नाम विवरणम रखा है।
जिसमें पूर्वार्चिक के भाष्य को छंदसिका विवरणम के नाम से ये संग्रहित करते हैं और उत्तरार्चिकम को उत्तर विवरणम के नाम से ये लिखते हैं। इसके विषय में पूर्व में चर्चा हो चुकी है कि सामवेद पूर्वार्चिक और उत्तरार्चिक इन दो आर्चिकों में समाहित है। देवराज यज्वा इत्यादि के समकालीन इनको माना जाता है। बाणभट्ट ने कादम्बरी में भी वर्णन किया है, क्योंकि वहाँ जो रजोजुसे जन्मनि सत्ववृत्तये स्थितौ प्रजानां प्रलये तमस्पृशे अजाय सर्गस्थित नाश हेतवे त्रयीमयाय त्रिगुणात्मने नमः। ये जो मंगलाचरण है, इस मंगलाचरण का संदर्भ वहाँ जब प्राप्त होता है तो इसलिए उसको एक दूसरे से जोड़ते हैं कि शायद ये उनके गुरु परंपरा में आते होंगे। तीसरे भाष्यकार हैं भरत स्वामी। भरत स्वामी के पिता का नाम नारायण था, माता का नाम उनके यज्ञदा देवी था। काश्यप गोत्रीय और श्रीरंग प्रदेशीय थे आचार्य भरत। नत्वा नारायणं तात तत्प्रसादादवाप्त धीः सामना श्री भरत स्वामी काश्यपो व्याकरोद ऋचम। होसलाधीश्वरे पृथ्वीं रामनाथे प्रशासति व्याख्या कृतेयं क्षेमेण श्रीरंगे वशता मया। श्रीरंग के वैष्णव तीर्थ में रहते हुए होसलाधीश्वर श्री रामनाथ के शासनकाल में इन्होंने भाष्य की रचना की और इनका काल जो है 1272 से 1310 ईस्वी तक था। भरत स्वामी का योगदान सामवेद में बहुत ज़्यादा है। सामवेद के संहिता भाष्य, जो कि इनका भाष्य अभी अप्रकाशित है, लेकिन इत्थम श्री भरत स्वामी काश्यपो यज्ञदासुतः नारायणार्य तनयो व्याख्यात सामनाम ऋचो खिला। सामविधान ब्राह्मण पर भी इन्होंने बहुत अच्छा भाष्य लिखा है। साम विधान ब्राह्मण में भरत स्वामी का भाष्य एक आदरणीय भाष्य माना जाता है और उस भाष्य की बड़ी चर्चा होती है, बड़ा ही वह उपयोगी है। अगले आचार्य हैं गुण विष्णु। गुण विष्णु को मिथिला और वंग प्रदेश से संपृक्त माना जाता है। कुछ लोग इन्हें बंगदेशीय कहते हैं और कुछ कुछ लोग इन्हें मिथिला के कहते हैं। लेकिन इनका जो कार्यक्षेत्र रहा है वह कलकत्ता संस्कृत परिषद से संयुक्त रहा है, अर्थात प्रायः बंगाल इनका कार्यक्षेत्र रहा है। और वहाँ इन्होंने छांदोग्य मंत्र भाष्य सामवेद के भाष्य के रूप में लिखा है। छांदोग्य मंत्र भाष्य में सामवेदस्य कौथुम शाखा, सामवेद के कौथुम शाखा पर भाष्य इन्होंने लिखा है। ये बारहवीं शताब्दी और तेरहवीं शताब्दी के बीच का काल इनका माना जाता है। और इसके अलावा इन्होंने अन्य ग्रंथों को भी प्रकाशित किया है। मंत्र ब्राह्मण का भाष्य और पारस्कर गृह्य सूत्र का भाष्य भी इनका है। हालांकि इनके बहुत सारे भाष्य अप्रकाशित हैं, क्योंकि सत्यव्रत सामश्रमी महोदय जो सामवेद के भाष्यों के अन्वेष्टा हैं, वो लिखते हैं कि बहुत सारे भाष्य अनुपलब्ध हैं, परंतु उन अनुपलब्ध भाष्यों को भी हमने, उन्होंने सायणाचार्य की टीका के साथ कुछ न कुछ उनके टीका के अंशों को डालने का प्रयास किया है, लेकिन बहुत सारे भाष्य अप्रकाशित हैं, प्रकाशित नहीं हो पाए हैं। लेकिन अप्रकाशित जो भाष्य हैं वे भाष्य भी सामवेद के लिए अत्यंत उपयोगी हैं। और सामवेद के भाष्यकारों में यह नहीं कहा जा सकता कि कौन से भाष्यकार बड़े हैं और कौन से भाष्यकार छोटे हैं, क्योंकि इन भाष्यकारों की एक अलग-अलग अपनी विशेषता रही है। अब भाष्यकारों के क्रम में अगर ले लीजिए तो हमें सर्वप्रथम माधव से चर्चा शुरू करनी चाहिए थी, क्योंकि सामवेद के प्रथम भाष्यकार माधव हैं। लेकिन जब हम देखते हैं कि माधव का काम और सायण का काम, तो सायण का काम अधिक काम होता है, इसलिए कार्य की दृष्टि से अगर आप चर्चा शुरू करते हैं तो सायण से उस चर्चा को शुरू करते हैं। इसलिए हमने इन प्रमुख भाष्यकारों के क्रम को कार्य की दृष्टि से सजाते हुए सायणाचार्य को प्रथम स्थान दिया और सायणाचार्य से ही इस क्रम को हमने शुरू किया है। वस्तुतः सायणाचार्य का कार्य सराहनीय कार्य है और इन सभी विद्वानों के द्वारा किया गया जो भाष्य है वो सामवेद के अध्येताओं के लिए अत्यंत ही उपादेय है, अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। अतः इस प्रकार सामवेद के भाष्यकारों के ऊपर संक्षिप्त व्याख्यान प्रस्तुत करते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।